Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का चैप्टर टू, भारत का संविधान। तो ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा, क्योंकि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर आपने इस चैप्टर को नहीं देखा, समझ लीजिए कि आपका एक या दो मार्क्स जो हैं वो आपने मिस कर दिए, क्योंकि भारत का संविधान में से हर बार प्रश्न जो है वो आपको एग्जाम में देखने को मिलता ही है। तो ये चैप्टर जो है वो देखिए नाइन्थ क्लास के चल रहे हैं, नोट्स के रूप में अगर आप इन्हें ले रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना है, क्योंकि तभी आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए, वरना आप स्टार्टिंग में ही इसे ना देखें, क्योंकि जब अगर आप इसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको चीज़ पूरी पता होनी चाहिए। और देखिए मैंने आप लोगों का जो टेस्ट लिया था संपूर्ण क्लास सेवन्थ का, तो इसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। सभी बच्चों ने बहुत मेहनत की है और इससे पता लगता है कि आप लोग वीडियो को बहुत अच्छे से देखते हो, वाकई में आप लोग पढ़ाई जो है वो कर रहे हो और आपका सिलेक्शन जो है वो होगा। फर्स्ट है, भारत के संविधान में लोकतंत्र की शक्ति जो है वो किसमें निहित है? भारत के संविधान में लोकतंत्र में की शक्ति किसमें निहित है? तो लोकतंत्र की शक्ति निहित है जनता में, ठीक है, जनता में निहित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन जो है वो वन बाय वन एक दूसरे से रिलेट है, संबंधित है, तो बिल्कुल एक को भी आप मिस नहीं करेंगे, एक को मिस करेंगे तो आपको बात समझ में नहीं आएगी। क्वेश्चन टू है, भारत का संविधान कैसा है? भारत का संविधान कैसा है? भारत का संविधान निर्मित है और लिखित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, इंग्लैंड का संविधान कैसा है? इंग्लैंड का संविधान कैसा है? तो हम पहले भी कर चुके हैं ये कि इंग्लैंड का संविधान जो है वो अलिखित है, वह विकसित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, संविधान निर्माण की मांग महात्मा गांधी ने कब की थी? संविधान निर्माण की मांग जो है वो महात्मा गांधी ने कब की थी? तो इसका आंसर है 1922 ईस्वी में। तो यहाँ से प्रारंभ हो जाता है संविधान निर्माण के बारे में जो भी कार्य हैं वो यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। अब संविधान निर्माण की मांग सबसे पहले कौन कर रहे हैं? महात्मा गांधी, 1922 ईस्वी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीयों के संविधान निर्माण की मांग को अंग्रेजों ने कब स्वीकार किया? तो 1922 में महात्मा गांधी ने संविधान निर्माण की मांग की, तो अंग्रेजों ने यह स्वीकार किया अगस्त प्रस्ताव के द्वारा 1940 ईस्वी में। कब किया? अगस्त प्रस्ताव के द्वारा 1940 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट है, मार्च 1946 में सरकार ने एक तीन सदस्यीय आयोग भारत भेजा, जिसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं कैबिनेट मिशन। बहुत ज्यादा अच्छे से याद रखना है, कैबिनेट मिशन का संबंध किससे है? संविधान सभा से है, ठीक है। तो मार्च 1946 में जब उन्हें पता लगा सर, अंग्रेजी सरकार को, तो उन्होंने एक तीन सदस्यीय आयोग जो है वो भारत भेजा, कैबिनेट मिशन को।
नेक्स्ट है, किस योजना से भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ जिसने भारतीय संविधान का निर्माण किया? तो जो मांग की गई थी संविधान के निर्माण की, तो उसके लिए कैबिनेट मिशन जो वो चलाया गया था, यानी कैबिनेट मिशन को भारत भेजा गया था। तो इसी योजना के तहत भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ, ठीक है, कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, किस अधिनियम के तहत भारतीय प्रांतों में संविधान सभाओं का गठन किया? किस अधिनियम के तहत? तो यह अधिनियम था भारत शासन अधिनियम 1935। कौन सा था? भारत शासन अधिनियम 1935। तो देखिए संविधान सभा के लिए कौन सी योजना थी जिसने संविधान सभा का गठन किया था? वो थी कैबिनेट मिशन योजना। और किस अधिनियम के तहत भारतीय प्रांतों में संविधान सभाओं का गठन किया गया? तो वो था भारत शासन अधिनियम 1935। अब आप कैबिनेट मिशन योजना और भारत शासन अधिनियम 1935 ये आप एक ही जगह लिखिएगा, क्योंकि कई अधिनियम जो हैं वो आते हैं, कई योजनाएं आती हैं तो हम भूल जाते हैं। तो आपको याद रखना है कि वही बात है भारत शासन अधिनियम 1935, वही हमने देखा था कि कैबिनेट मिशन की योजना के तहत ही भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ था। तो ऐसे आप याद रख पाएंगे। नेक्स्ट है, संविधान सभा का निर्वाचन में प्रांतों में कितने लोगों पर संविधान सभा एक सदस्य होना निर्धारित किया गया? अब इस संविधान सभा के लिए सदस्य होने चाहिए, तो इसके लिए प्रांतों में 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति, 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति जो है वो निर्धारित किया गया कि ये 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति है वो जाएगा संविधान सभा का सदस्य बनने के लिए। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन 10। बहुत ही अच्छे से मैं आपको क्लियर कर रही हूँ एक एक लाइन, जिससे कि आप इन्हें रटने की बजाय इनको समझिए, क्योंकि अगर समझ लेंगे आप तो ये बहुत लंबे टाइम तक आपको याद रहेंगे। संविधान सभा में राजस्थान से कितने सदस्य भेजे गए? अब इस आंसर में जो है वो कंफ्यूजन रहता ही है, लेकिन देखिए मैंने बहुत अच्छे से पता करके और फिर मैंने इस आंसर को निकाला है। RPSC की बुक में भी गलत प्रिंट है। संविधान सभा में राजस्थान से 12 सदस्य जो है वो भेजे गए थे, याद रखना है 12 सदस्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन 11, संविधान सभा की कुल संख्या कितनी निर्धारित की गई? संविधान सभा की कुल संख्या कितनी निर्धारित की गई? 10 लाख लोगों पर एक व्यक्ति जो है वो भेजा जाएगा संविधान सभा में। उसके बाद कुल संख्या जो है वो निर्धारित की गई दो सौ छियानवे सदस्य ब्रिटिश प्रांतों से और तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से। तो इन दोनों को आप मिला लेंगे तो कुल संख्या जो है वो आपको पता चल जाएगी। तो संविधान सभा की कुल संख्या जो है वो ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ छियानवे और तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से, और इन देसी रियासतों में से भी 12 सदस्य जो थे वो हमारे राजस्थान से थे।
नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, जुलाई 1946 को संविधान सभा के कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? अब कितने सदस्यों के लिए चुनाव हुए? देखिए दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए चुनाव हुए। अब आप कहेंगे कि जो देसी रियासतें थी वहां से सदस्यों को चुनाव क्यों नहीं हुआ इस सभा में? क्योंकि देखिए वहां चुनाव नहीं, वहां तो मनोनयन हुआ, यानी कि वहां जो भी रियासतें थी, जो भी रियासतें तय की गई थी, उनमें से एक एक सदस्य जो है वो मनोनयन के द्वारा संविधान सभा में भेजा गया। और जो दो सौ छियानवे ब्रिटिश प्रांतों से थे, इनका क्या हुआ? चुनाव हुआ। नेक्स्ट है, भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर विभाजन किस योजना से हुआ? तो संविधान सभा का निर्माण जो है उसकी प्रक्रिया पहले चल रही थी, उसके बाद भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर विभाजन हुआ, भारत पाकिस्तान अलग हुए। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की जो माउंटबेटन योजना है, इसके आधार पर भारत देश का सांप्रदायिक आधार पर यानी कि धर्म के आधार पर विभाजन हुआ, पाकिस्तान अलग हुआ और भारत अलग हुआ। ठीक है, तो ये कौन सी योजना थी? माउंटबेटन योजना। नेक्स्ट है, संविधान सभा की पुनर्गठन में अंतिम रूप में कितने सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो देखिए हर क्वेश्चन जो है वो दूसरे क्वेश्चन से रिलेट है, संबंधित है। पिछला क्वेश्चन अगर आपको नहीं देखा है तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो भी समझ में नहीं आएगा। बिल्कुल स्टोरी टाइप ही मैं क्वेश्चन बनाती हूँ जिससे कि आपको याद रखने में आसानी हो। संविधान सभा के पुनर्गठन में अंतिम रूप में कितने सदस्यों ने भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो इसका आंसर है दो सौ चौरासी सदस्य, क्योंकि जो बाकी दो सौ छियानवे थे उसमें से आप दो सौ चौरासी घटा दीजिए तो बाकी सदस्य जो है वो पाकिस्तान चले गए थे। अंतिम रूप से हस्ताक्षर जो है वो दो सौ चौरासी सदस्यों ने किए। चलिए नेक्स्ट है, एकमात्र कौन सी रियासत थी जिसका कोई प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुआ? तो यदि आपने चैप्टर वन देखा है नाइन्थ क्लास का तो आप इसका आंसर बहुत अच्छे से दे पाओगे। तो वो रियासत थी हैदराबाद, ठीक है, वो रियासत थी हैदराबाद, जो कि ऐसी रियासत थी जिसका कोई प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुआ। आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है कि किसके प्रयासों से हैदराबाद, किसके प्रयासों से हैदराबाद जो रियासत थी उसका विलय भारत में किया गया? तो किसके प्रयासों से किया गया? हम पिछली कक्षा में ये कर चुके हैं बहुत अच्छे से। क्वेश्चन सिक्सटीन, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब और अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई और अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? तो जो सबसे पहली बैठक है वो 9 जनवरी 1946 को होती है और अस्थायी अध्यक्ष जो है वो सच्चिदानंद सिन्हा को चुना जाता है, क्योंकि वो सबसे बुजुर्ग थे वहां पर, तो उन्हें ही अध्यक्ष जो है वो चुना गया। लेकिन कैसे? अस्थायी, ये आपको अच्छे से याद रखना है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संविधान सभा की दूसरी व स्थायी बैठक कब हुई व अध्यक्ष किसे चुना गया? तो पहली बैठक जो होती है वहां पर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया और दूसरी बैठक जो होती है वहां डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष जो है वो चुना गया। ये आपको याद रखना है, जो स्थायी अध्यक्ष जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया और डेट है 11 दिसंबर 1946। ठीक है, याद रखना है, 9 दिसंबर 1946 अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा, 11 दिसंबर 1946 स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट है, संविधान सभा के वैधानिक सलाहकार कौन थे? <clears throat> संविधान सभा के वैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के लिए जो निर्माण किया गया, संविधान सभा का जो संविधान बनकर तैयार हुआ, तो उसके लिए सब कोई ना कोई तो सलाह देगा। तो जो वैधानिक रूप से जो सलाहकार थे वो थे B N Rao. B N Rao जो थे वो वैधानिक सलाहकार थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा? संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने रखा, जिसे हम उद्देशिका के नाम से जानते हैं, प्रस्तावना के नाम से जानते हैं, वही है उद्देश्य प्रस्ताव। तो यह रखा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946। देखिए बिल्कुल याद रखिए, 9 दिसंबर अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे सच्चिदानंद सिन्हा, पहली बैठक थी। दूसरी बैठक जो है वो हो रही है 11 दिसंबर 1946 को, जिसमें राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी अध्यक्ष चुना गया। उसके बाद दो दिन बाद ही देखिए 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा। कहां पर रखा? संविधान सभा में। उद्देश्य प्रस्ताव पारित कब हुआ? अब 13 दिसंबर को रखा और यह 22 जनवरी 1946 को पारित हुआ। नेक्स्ट है, संविधान सभा में सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन कब किया और अध्यक्ष कौन थे? सबसे पहले उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया, अब वो प्रारूप यानी इसका प्रारूप जो है वो तैयार किया गया, इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया कि संविधान सभा में क्या-क्या जो चीजें हैं वो शामिल होंगी, कौन-कौन से अधिकार, कौन-कौन से कर्तव्य, कौन-कौन से जो निर्देश निर्देश हैं वो सभी शामिल किए जाएंगे। तो एक प्रारूप तैयार किया जाएगा। तो संविधान सभा में सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन जो है वह किया गया 1947 में। ठीक है, अब 1946 तक हमने देखा कि उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो पारित हुआ। उसके बाद प्रारूप समिति जो है वो 1947 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो इसके अध्यक्ष रहे। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष, ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22, प्रारूप समिति का क्या कार्य था? क्या कार्य था इसका? इसका कार्य था संविधान का प्रारूप यानी ड्राफ्ट तैयार करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो भाई जिसने संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया है, जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष हैं, वही तो संविधान सभा के जनक कहलाएंगे। तो हम सब जानते हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं वो भारतीय संविधान के जनक कहे जाते हैं। नेक्स्ट है 24, भारत का संविधान बनकर कब तैयार हुआ या संविधान अंगीकृत अधिनियम और आत्मर्पित पारित कब हुआ? ठीक है, ये सभी शब्द जो है वो आपको एग्जाम में मिलते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर पूछा जाए कि अंगीकृत कब हुआ, पूछा जाए आत्मर्पित कब हुआ, पूछा जाए पारित कब हुआ, एक ही डेट है, याद रखना है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ठीक है, क्या याद रखना है आपको? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट है संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई? ठीक है, पहली बैठक 9 दिसंबर को हुई थी, उसके बाद अब अंतिम बैठक जो है वो होती है 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, अब ये लागू कब हुआ? हमने अभी देखा था कि वो पारित कब हुआ था, ठीक है, पारित हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और लागू होता है 26 जनवरी 1950 को। जब संविधान सभा की अंतिम बैठक होती है उसी के 24 जनवरी को अंतिम बैठक होती है और 26 जनवरी को ये लागू हो जाता है। नेक्स्ट है मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? मूल संविधान यानी जब संविधान बना था तब अनुसूचियां कितनी थी? तो उसमें 8 अनुसूचियां थी, 22 भाग थे, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 28, संविधान की आत्मा, सार और इनको समझनो, समझने की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान की आत्मा, सार और इनको समझने की कुंजी किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा जो हमारी प्रस्तावना है, उद्देशिका है, इसे ही संविधान की आत्मा, सार और इनको समझने की कुंजी कहा जाता है। और हमें पता है कि 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। नेक्स्ट है संविधान ने राष्ट्रीय ध्वज को कब बना, कब अपनाया? तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। नेक्स्ट है 30, संविधान ने राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया गया? तो ये भी आपसे पूछे जाएंगे। जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान को स्वीकार किया गया। तो देखिए यहाँ पर जो अंतर है वो क्या था, यहाँ पर भी गलतियां एग्जाम में हो जाती हैं। जो राष्ट्रीय ध्वज है वो तो हमने 1947 को अपनाया, ठीक है, उसके बाद जो राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रीय गान है वो 1950 में, जब संविधान जो है वो तैयार हो गया था। नेक्स्ट है भारत का प्रथम राष्ट्रपति किसे निर्वाचित किया गया और शपथ कब ली गई? तो पहले राष्ट्रपति जो है वो संविधान सभा लागू होते ही राष्ट्रपति बने, उनका निर्वाचन हुआ, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति बनाया गया। 26 जनवरी 1950 को उन्होंने शपथ ली। नेक्स्ट है भारतीय संविधान को बनने में कितना समय लगा? तो देखिए भारतीय संविधान को बनने में काफी टाइम लगा था, तो 9 दिसंबर 1946 को यहाँ से स्टार्टिंग होती है संविधान के बनने की जो प्रक्रिया है। उसके बाद 24 जनवरी 1950, ठीक है, अंतिम बैठक हुई थी। तो इसमें लगे दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी थ्री, किसने कहा कि मैं महसूस करता हूं कि संविधान चाहे कितना भी अच्छा क्यों ना हो, यदि वे लोग जिन्हें संविधान को अमल में लाने का काम सौंपा जाएगा वे खराब निकले तो निश्चित रूप से संविधान भी खराब सिद्ध होगा। तो ये कथन किसके थे कि भाई संविधान को अमल में लाने का काम सौंपा जाएगा जिन लोगों पर, जिन नेताओं पर, अगर वही खराब निकलेंगे तो संविधान भी खराब सिद्ध होगा। तो ये कथन जो है वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के। नेक्स्ट है कथन जो है वो भी एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। यदि लोग जो चुनकर आएंगे योग्य, चरित्रवान, ईमानदार हुए तो वे दोषपूर्ण संविधान को भी सर्वोत्तम बना देंगे, और यदि उनमें गुणों का अभाव हुआ तो संविधान देश की कोई मदद नहीं कर सकता। तो ये शब्द कहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। तो ये बुक में बहुत अच्छे से दिया हुआ है, दोनों की जो कोटेशन है वो आप याद रखिएगा, दोनों के कथन याद रखिएगा। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, विश्व का सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो हमें पता है कि भारत का संविधान जो है वही है सबसे बड़ा संविधान। नेक्स्ट है, किस देश में राज्यों के अपने अलग-अलग संविधान के कारण सबसे छोटा संविधान है? तो देखिए किस राज्य, किस देश का है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है उसका सबसे छोटा संविधान है। क्यों? क्योंकि जो देश है उसका संविधान और राज्यों के भी अपने अलग-अलग संविधान है, तो संविधान जो है वो छोटा हो जाता है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, विश्व का सबसे पहला, पहला लिखित संविधान किस देश का माना जाता है? तो अमेरिका का संविधान जो है सबसे पहला लिखित संविधान है, ये याद रखना है, और सबसे छोटा है ये भी याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर देश का अलग है और राज्य जो है उनका संविधान अलग है। तो सबसे बड़ा संविधान भारत का है, लेकिन सबसे पहला अमेरिका का। जिस संविधान के द्वारा संघ सरकार एवं राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का बंटवारा हो उसे कौन सी व्यवस्था कहेंगे? अब ये क्वेश्चन जो है वो आपको लर्न ही हो गया होगा, क्योंकि कई बार मैंने इसका आंसर बताया है कि जिस संविधान के द्वारा संघ सरकार यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच शक्तियों का बंटवारा हो उस व्यवस्था को कहते हैं हम संघात्मक व्यवस्था। यदि संघ और राज्य में विवाद हो, यदि केंद्र और राज्य में किसी बात को लेकर विवाद हो जाए तो उसे सुलझाने का अधिकार किसे है? तो उसे है स्वतंत्र न्यायपालिका को इसका अधिकार है। नेक्स्ट है फोर्टी, भारत की कार्यपालिका अर्थात प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद अपने कार्यों एवं कार्य कार्यकाल के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? ठीक है, तो देखिए अब ये कीवर्ड जो है वो आपको समझ में आते होंगे, क्योंकि हम पिछली कक्षाओं में इतनी बार इन चीजों को कर चुके हैं कि भाई भारत की कार्यपालिका जैसे ही वर्ड आता है आप समझ जाएंगे कि हम प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की बात कर रहे हैं, यहाँ राष्ट्रपति भी शामिल होते हैं। तो भारत की कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आंसर है व्यवस्थापिका अर्थात संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 41, भारत की संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो जो संसद की शासन व्यवस्था है वो किस देश से ली गई है? यह ली गई है ब्रिटेन से। नेक्स्ट है क्वेश्चन 42, संविधान की व्याख्या व सुरक्षा करने का अधिकार किसे है? संविधान की व्याख्या करने का और सुरक्षा करने का अधिकार किसे है? तो इसकी व्याख्या जो है वह करते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट, यानी सर्वोच्च न्यायालय जो है उसे अधिकार है संविधान की व्याख्या करने का और इसका सुरक्षा करने का अधिकार प्राप्त है। नेक्स्ट है 43, प्रारंभ में मताधिकार की न्यूनतम आयु कितनी थी? जो वोट देने की जो आयु थी वो कितनी थी पहले? अब तो हमें पता है कितनी है, लेकिन पहले 21 वर्ष जो है वह आयु निर्धारित की गई थी, वर्तमान में क्या है 18। तो ये था आपका अंतिम प्रश्न। यहाँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आया, आया होगा कि हमारा संविधान जो है वो कहाँ से स्टार्टिंग होती है और कब बनकर तैयार होता है और किस तरीके से कितनी मेहनत से बनकर तैयार हुआ। तो ये चैप्टर जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब देखिए, आपको अगर ये चैप्टर समझ में आ गया तो इसके बाद जो हम करेंगे वो सभी चैप्टर जो है वो भी समझ में आते जाएंगे। तो इसीलिए मैं बार-बार कहती हूँ कि वीडियो को पूरा देखना है, क्योंकि बिल्कुल अच्छे तरीके से जैसे एक कहानी चलती है उस तरीके से हमने क्वेश्चन आंसर सीरीज को कंप्लीट किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.